In this session, we will learn how to use Compare Validator. So Compare Validator is used to compare the value of an input control against the value of another input control. अगर दो आपके पास Control है, वो TextBox हो या दूसरा कोई भी Control, और अगर आपको Compare करना है उसके values, then you can use Compare Validator. So यहाँ पे मैंने दो लेबल लिया है, दो TextBox लिया है और एक बटन। तो लेबल पे मैंने लिखा है पासवर्ड, रीटाइप पासवर्ड। मोस्टली ये यूज होता है रजिस्ट्रेशन फॉर्म में, जहाँ पे हम लोगों को दो पासवर्ड हम लोग एंटर करते हैं ना, एक, एक बार हम लोग पासवर्ड एंटर करते हैं जहाँ पे TextBox रहता है, और दूसरे TextBox में जहाँ पे लिखे रहता है कि कंफर्म पासवर्ड या रीटाइप पासवर्ड लेबल में लिखा होता है। तो क्या होता है कि अगर ये दोनों मैच है तो जब भी हम लोगों का रजिस्ट्रेशन फॉर्म सबमिट होता है और नेक्स्ट पेज ओपन होता है। अगर ये दोनों पासवर्ड हम लोगों का सेम नहीं रहता है तो क्या लिख के आता है कि password does not match. So for this we have to use Compare Validator. तो ये तो डिजाइनिंग हो गई है। अब हम लोगों को क्या यूज करना है, Compare Validator. तो यहाँ से validation टैब में मैं Compare Validator पे डबल क्लिक करूंगी, या ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो। ये हो गया मेरा Compare Validator. अब हम लोग यहाँ पे इसमें चले जाएंगे properties में। तो सबसे पहले properties है हम लोगों की एरर मैसेज। तो एरर मैसेज में यहाँ पे हम लोग लिखते हैं पासवर्ड डज नॉट मैच। ये हो गया हम लोगों की property error message, password does not match. Fore colour आपको देना है, आपको चेंज करना है, आप वो कुछ भी Fore Color दे सकते हो, वो बेस पे देखो यहाँ पे चेंजेस हो जाएगा Fore Color में। Next property is control to compare. हम लोग किससे Compare करना है हम लोगों को, ये TextBox है। ये TextBox का नेम क्या है, TextBox 2। तो हम लोग यहाँ, यहाँ पे क्या सेलेक्ट करेंगे, TextBox 2। Control to validate, validation हम लोग किस पे यूज कर रहे हैं, TextBox 1 पे। ये हो गया हम लोगों का control to compare and then control to validate. Next is operator. अब हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे इक्वालिटी चेक करना है ना। तो आप यहाँ पे देखोगे अलग अलग ऑपरेटर्स आपको दिखेंगे, equal, not equal, greater, greater than equal, less than, less than equal, data type check. तो हम लोग यहाँ पे कौन सा operator सेलेक्ट करेंगे, इक्वल। एंड then यहाँ पे Type हम लोग स्ट्रिंग सेलेक्ट करेंगे, ये पहले से सेलेक्ट है। तो now we will see the output. This is my output window. यहाँ पे पासवर्ड दे दिया मैंने 12 और रीटाइप पासवर्ड में मैंने एंटर कर दिया है 125। अब मैं जब ओके पे क्लिक करती हूँ तो यहाँ पे लिखा आएगा पासवर्ड डज नॉट मैच, क्योंकि मैच नहीं हुआ, सेम पासवर्ड नहीं है। यहाँ पे सिर्फ नंबर दिया है मैंने। तो अब यहाँ पे क्या करूँगी मैं, स्ट्रिंग और नंबर मैं साथ में यहाँ पे देती हूँ।
तो यहाँ पे मैंने पासवर्ड में दिया है A B C one two three, retype password में दिया है A B C one two three, okay पे क्लिक करूँगी, एरर नहीं आ रहा है। अब भी यहाँ पे मैं चेंजेस करती हूँ रीटाइप पासवर्ड में, यहाँ पे दे दिया मैंने 129, ओके पे क्लिक करूँगी, ये आ गया password does not match. Understood. तो ये हम लोग नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। यहाँ पे मैंने जो वेब फॉर्म बनाया है, लिखा है एंटर फर्स्ट नंबर और यहाँ पे लिखा है एंटर सेकंड नंबर। तो अभी हम लोगों को यहाँ पे क्या चाहिए आउटपुट में कि जो आप फर्स्ट नंबर लिखोगे the number should be smaller than second number. Okay, तो उसके लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, ऑब्वियसली Compare Validator. यहाँ पे मैंने यूज कर दिया Compare Validator. अब इसकी properties में जाऊंगी मैं और एरर मैसेज लिखूंगी। तो यहाँ पे मैसेज दे दिया मैंने first number should be smaller than second number, error message में दे दिया है। और उसके बाद यहाँ पे मैं Control to Compare, यहाँ Control to Compare क्या करेंगे, टेक्स्ट बॉक्स टू और control to validate text box one. और यहाँ पे operator क्या यूज करेंगे हम लोग, लेस देन operator use किया है मैंने less than, and then type यहाँ पे मैंने यूज किया है इंटीजर। ये हो गया। Now we will execute. यहाँ पे मैंने दिया एंटर फर्स्ट नंबर 10 और एंटर सेकेंड नंबर, यहाँ पे मैंने दिया है एंटर सेकेंड नंबर 9। अब मैं ओके पे क्लिक करती हूँ तो एरर आएगा first number should be smaller than second number. अब मैं इसको नंबर को चेंज कर देती हूँ, सपोज दिया मैंने, सपोज आई राइट हियर 1, तो यहाँ पे अब मैंने दे दिया फर्स्ट नंबर 1 और सेकंड नंबर दे दिया 9। ओके पे क्लिक करूंगी तो एरर नहीं आएगा। तो ये भी एक टाइप का क्या है, Compare Validator का एग्जाम्पल है कि अगर आपको दो टेक्स्ट बॉक्स को या दो Control को चेक करना है कि वो लेस देन है, ग्रेटर देन है, ग्रेटर देन इक्वल टू है, लेस देन इक्वल टू है, या Data type चेक करना है, then you can use Compare Validator operator.